अभी न पूछो कि मेरी मनजिल कहा है अभी तो सफर का इरादा किया है और ना हारूंगा होशला उम्र भर ये मैंने किसी और से नहीं खुद से ये वादा किया है तो चलिए रस्मलों आज के इस वीडियो में हम 12th Chemistry के एक और मज़ेदार टॉपिक का निप्टारा कर देते हैं आज का जो टॉपिक है वो है कोलराउश का नियम तथा इसके अनुपरियोग ये पूछा जाता है बच्चों पूरे चार नंबर में यह चार नंबर का यह कुश् करके प्लेलिस्ट बना दिया है आपको कहीं भटकना न पड़े इसलिए सारी वीडियो आपको वहीं से भले ही लेट लपेट आप देखें मिल जाएगे बच्चों ठीक ना चलिए तो कोलराउश का नियम क्या है इसको देख लेते हैं बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है जैसे यहां पर समझना है पहले हमने एक सॉलूशन बना दिया ध्यां से समझना बहुत ही प्यारा सा टॉपिक है और एकदम केलियर हो जाएगा अब रटने की ज़रूरत नहीं है ठीक जैसे एक हमने बताया विलियन शॉलूशन है ठीक यह चीज एक बिलियन है और इसमें हमने एक बैद्दूत अभगट पदार्थ घोल दिया है तो बैद्दूत अभगट किसे कहते हैं रजगुलों अच्छी तरह से पता होगा कि ऐसे पदार्थ जिनके जली विलेन में धारा का प्रवाह हो सके उनको उपन क्या कहते हैं बैद्दूत अभगट जैसे हमने यहाँ पर NaCl इसको पानी में घोल दिया है तो हमें पता है ना कि भई इसमें जब यह तूटेगा तो Na क्या हो जाएगा प्लस में तूटेगा Cl माइनस में तूटेगा मतलब इस तरह से Na प्लस में हो जाएगा इस तरह से चार्ज ये वियोजी तो हो जाएगा यानि इसका अपघटन हो जाएगा बात समझ में आए चलिए अब देखिए कोलराउस का नियम क्या कहता है तो कोलराउस का नियम क्या कहता है पहले उसको लिखते हैं बच्चों कि अनन्त तनुता पर ठीक है ना अनन्त तनुता पर बैद्दुत अपघट की मोलर चालकता बैद्दुत अपघट की मोलर चालकता विलेयन में उपस्थित धनायनों तथा रिडायनों के मोलर के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है धनायनों तथा रिडायनों के यहां पर किलिएगा कि मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है यह कहता है बच्चों कोलराउश का नियम क्या कहता है कि कि इसी बैद्दूत अफगट में यह कोई बैद्दूत अफगट है रोजगुल्लों एनने सीयल एक बैद्दूत अफगट है तो कह रहा है कि इस नियम के अनुशार क्या कहता आनंत तनुता पर ठीक है ना यनि त्विसको सब्ते हैं यही कहरा है कि अनन्त तनुता पर किसी बैद्दूत अफगट के मोलर चालकता लिम्डा एन से हम किसको दर साते हैं मोलर चालकता को कह रहा है बैद्दूत अभगटी की जो मोलर चालकता है वो उस विलेयन में उपस्थित यानि विलेयन में उपस्थित धनायनो यानि इसी बैद्दूत अभगटी के धनायनो कह रहा है कहने का मतलब ये भी क्या हो गया एन्ने प्लस ठीक धनायनो तथा रिडायनो ठीक ना रिडायनो यहां से ये लिम्डा क्या हो गया सी यल माइनस हो गया धनायनो तथा रिडायनो के मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता एक मिनट भई मोलर चयो लगता बार-बार भूल जाते हैं यहां पर प्लस हो गया बच्चों और यहां पर क्या हो गया यह cl – हो गया कह रहा है इसके भी हम यहां इहां लगाएंगे ठिक और यह बराबर होता है यही तो कहे रहा है कि अनन्त तनुता पर देखें। इसी से आप परिभासा पूरा समझ जाएंगे। कैंडन तनुता पर भैद्दूत अभगट। कि मोलर चालकता कि उस द्युыш का हुआ लियन में उपस्थित धनाएनों तथा रिडाएनों कि मोलर चालकताओं के योग के बराबर होता है। ठीक यही नियम क्या कहता है कोले राउश का नियम जैसे कि हमने इसमें बता भी दी आपको कि क्या है एक बैद्दुत अब घटे है ठीक ना यही एक विलेन है इसमें हमने एक बैद्दुत अब घटे घोल दिया और घोलने के बाद जब इसके जली विलेन में धारा का प्रवा के जो मोर चालकता होती है उस विलैन में उपस्तिर धनायणों तथा रिदायणों के मोलर चालकताओं के योग के बरावर होता है ठीक है ये बात है समझ में आ गया कि कलराउस का नियम क्या है अब कॉलराउस के नियम का हम देखें से ज्यादा है ठीक वो चीज है वियोजन की कोट ग्याद करने में वियोजन की कोट ग्याद करने में ग्याद करने में वियोजन की कोट ठीक अब की मतलब जो भी वैदु तब घटे इसमें वियोजन की कोट ग्याद करने के लिए कोलराउस का नियम लगाते हैं योंने कुल्राउच के नियम का प्रियोक करते हैं। वीयोजन की कोट याथ कैसे करते हैं। इसको विधयान से समझ लीजไih गां। इसको लिख देते हैंे की किसी सांद्रता पर पर बैदुत अपगट की मोलर चालता ठीक है ना हमने क्या बताया रुज़ गुल्लों कि किसी सांद्रता पर बैदुत अपगट की मोलर चालता तथा अनांत तनुता पर बैदुत अपगट की मोलर चालता के अनुपात को क्या कहते है वियोजन की कोटी कहते है वियोजन की कोटी कहते है जिस कहते है वियोजन की कोटी किसी सांद्रता पर बैदुत अपगट की मोलर चालता कि कहने के अनुपात इन दोनों का अनुपात अगर आप कर देते हैं तो उसी से वियोजन की कोट हम ग्याद करते हैं कहने कार्थ ये रसगुलनों इसको हम सैंबल में लिखेंगे तो अलफा बराबर कहरा कि किसी सांदरता पर तो ये हो जाएगा लेम्डा सी और उसके बाद ठीक ना किसी सांदरता पर मैं मोलर चलकता कह रहा है तथा आनन्त तनुता पर ठीक ना चाहा इसको ऐसे लिखिए है वही चीज आनन्त तनुता पर कह रहा है कि मोलर चलकता के अनुपात से ही क्या करते हैं हम वियोजन की कोटी ग्याद कर लेते हैं बाद समझ में आगी बच्चों तो ये चीज होता है वियोजन की कोटी कैसे ग्याद करते हैं तो कोलराउश के नियम के द्वारा ठीक तो ये रहा कोलराउश का नियम तथा उसके अनुपरियोग ठीक आई होब कि ये टोबिक बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझ में आ गया होगा तो बस आज के इस वीडियो में इतना ये वीडियो पसंद दें तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिना और नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजे और जादा से जादा अपने दोस्तों तक वीडियो को सेयर जरूर कर दिया गरे ताकि उनके भी प्रिपरेशन अच्छी तरह से हो सके तो चलिए इसको स्क्रीन सोट कर लेजिए मिल दें किसी और समय दार वीडियो के साथ लव यू बाई बाई टेक केर